तो गाइस बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो चुकि है आज से कुछ टैम पहले हमें एक लिजार नाम की एंटिटी मिली थी जो की बहुत जादा डेंजरस थी इसलिए हमने उसे अपनी जेल के अंदर बंद कर दिया था बट अभी वो उस जेल में से पता नहीं कैसे भाण निकल एंड उसको ही मैं फॉलू करते करते इस जगह पर पहुच चुका हूँ बट मुझे लग रहा है कि जो एंटिटी है न वो विलेज के अंदर छुपी होई होगी और अभी मुझे वो एंटिटी दीखती है तो मैं उसे सीधे मार दूंगा क्योंकि वो बहुत जादा डेंजर है इसलिए मेरे पास आज पूरी पावर है मैं पूरी तयारी से आया हूँ क्योंकि आज मुझे उसे खतम करना है तो लेट्स को चलते हैं उस विलेज के अंदर एंड देखते है और बहुत जादा डेंजरास एंटिटी है वो तो देखते हैं अभी कहां छुपी होई होगी क क्योंकि कुछ नहीं पता उसका वो आमके बहुत जादा खतरनाक तरीके से अटेक कर सकती है इसलिए मुझे उससे थोड़ा बचके भी रहना होगा बहुत सारे विलेजर के घर है मैं चारा हूँ कि इनके अंदर डूंडू क्योंकि हो सकता है कि वो एंटिटी घर के अंदर चुपी होई हो तो यार विलेज के अंदर बस एक लास्ट घर बचा हुआ है जो कि एक यह है और मुझे लग रहा है इसके अंदर हो सकती है क्योंकि रास्ता यार इधर का ही था वो इधर की साइड पर ही आई थी एंटिटी बट अभी मैं देखने वाला हूँ और वेट इस मैं दूर रहूँच से एंट है मैं यूज करना चार अब यह गलाट चले गया वाठे रहूंगा क्योंकि Uप को यार एक अंटिटी मर चुकि बट या समझ नहीं आया यह दूसरी एंटिटी कहां से आगी एक ही एंटिटी मैंना बंद कर रखी थी अब यार मेरे हाथ में से सौड किदर गई पता नहीं यार क्या हो रहा है मेरे साथ बट मैं इसे नहीं छोड़ूंगा क्योंकि मुझे इसे खतम करना ही इसकी है जा सकता है कुछ भी नहीं पता चल रही है किनी एक nah 1927 चल रही है कुकि एसकी तो यह ऑt ही पता नहीं चल रही है अब कैसे मारू से मुझे तोस्ता ही नहीं क्योंकि तो है कितनी फता रही है बच्ची हुई है इसकी यार मुझे लग रहा है मैं मढ़ जाओंगा क्योंकि यह बहुत पीछे पड़ गया है अब यह मेरे पीछे पड़ चुका है अब यह मढ़ चुका है अब एंड इसने पी गराई है उठा लेता हूं बट यार यह फाइनली एंटिटी मर चुकी है एंड मैं भी थोड़ा सेफ हो चुका हूं सेफ तो वैसे होई चुका हूं बट अभी इतना भी नहीं क्योंकि भूश सारी एंटिटी आना बाग ही है अभी तो उनसे लड़ना भी बहुत जादा ज बाइ बाइ बाइ